हेलो मेरी यूट्यूब फैमिली, मैं हूँ रजनी और आप देख रहे हैं रजनी की रेसिपी। और आज देखिए हम कच्चे केले से ही बनाने वाले हैं बहुत ही हेल्दी सा नाश्ता। देखिए ये मैंने कच्चे केले ले लिए हैं और एक से दो दिन हो जाते हैं, तो इन्हें आपको फेंकना नहीं है। इससे ही आज हम बहुत ही हेल्दी नाश्ता बनाने वाले हैं, बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। देखिए हमने ले लिया है कढ़ाई, कढ़ाई में डाल लिया है एक से डेढ़ गिलास पानी डाल सकते हैं आप, इतना डाल लीजिए जितनी आपकी केले अच्छी तरीके से इसमें भीग जाएं। तो देखिए मैंने इसमें केले को डाल लिया है और ऊपर से डाल लेते हैं हम आलू। आलू को देखिए मैंने एक में से चार फाँक कर रखी हैं, तो एक आलू के चार मैंने टुकड़े कर लिए हैं। अगर आप चाहें तो हाफ में भी काट कर इसे डाल सकते हैं, लेकिन मैंने ये देखिए किसी लिए काटे थे, सोचा नाश्ते में भी इन्हें ही डाल लेते हैं, बच गए हैं। तो देखिए इसी से आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही हेल्दी सा नाश्ता, जो आज तक आपने नाश्ते खाए होंगे इसके सामने पूरी कचौरी समोसे देखिए सभी फेल होने वाली हैं। और इसे सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट के लिए ही हमें ढककर रखना है। इतनी देर में ही हमारी देखिए केले भी पक जाते हैं और आलू भी। केला बहुत जल्दी पक जाता है जब इसे पानी में उबाल लगते हैं, पाँच मिनट में ही देखिए पक जाता है। और इसे ठंडा कर लेते हैं। ठंडे करने के बाद देखिए हम इसे पानी से बाहर निकाल लेते हैं, तभी ये आपको रखना है। तो ठंडा हो जाता है, उसी के बाद हमारा जो छिलके हैं इन्हें निकाल लेते हैं। छिलके की भी चटनी आज हम आपको बनाकर दिखा सकते हैं, अगर टाइम रहा तो, अगर नहीं रहा तो देखिए फिर दिखाएंगे हम आपको चट केले की चटनी ज़रूर। तो सारी हमने जो है केले को साफ़ कर लिया है और देखिए ये जो छिलके हैं इन्हें अभी हम रख लेते हैं। ये बहुत ही हेल्दी है, इसकी जो चटनी बनती है वो पूरी पराठों के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो देखिए ये सारे छिलकों को आराम से निकालते हैं ताकि, और निकल भी बहुत आराम से जाते हैं जैसे ही ठंडे हो जाते हैं। दोस्तों मैं याद दिला दूं, अगर आपको मेरा बना ये नाश्ता पसंद आए तो please please like share subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। और देखिए आलूओं को अलग निकाल कर रखना है और देखिए केलों को अलग निकाल कर, तो केले को जब छिल जाते हैं तो इसमें आलू के साथ ही रख लेते हैं। देखिए मैंने दोनों को एक साथ कर लिया है। अब आप चाहें तो इस टाइम पर आपके पास मैस, मैसर हो तो उससे मैश कर लीजिए, अगर नहीं है तो देखिए मेरे पास नहीं है, मैंने तो इसे ग्रेट जो होता है कद्दूकस होता है, ये सभी के घरों में होता है, इसी से कर लीजिए, या फिर आपके पास मैसर है तो उससे कर लीजिए। बस इसका मतलब ये है कि आपको दोनों चीज़ों को बारीक कर लेना है। जैसे कि आपने देखा होगा कचौरियों के लिए हम बनाते हैं नाश्ता आलू की पिट्ठी, उसी तरीके से ये हमें तैयार कर लेना है। देखिए ये मैंने दोनों चीज़ों को ग्रेट कर लिया है। ऊपर से नमक डाल लेते हैं स्वाद अनुसार, मिर्च डाल लेते हैं, चाट मसाला डाल लेते हैं। अगर आप धनिया खाना पसंद कर रहे हैं तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने आज इसमें धनिया नहीं डाला है। और देखिए इस तरीके से जब आपका ये पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा तो हाथों में आप इसमें कोई सा भी ऑयल लगा सकती हैं ताकि ये चिपके नहीं, नहीं तो ये चिपकता है। तो देखिए बीच में से मैंने होल कर लिया है। होल इसलिए कर लेते हैं बहुत अच्छी तरीके से पक जाए। तो देखिए आप चाहें तो गोल बनाइए या फिर आप देखिए मछली के आकार के बना सकते हैं, जैसे कि मैं दिखा रही हूँ। मैं देखिए पहले मैं उन्हें उंगली से किया था, लेकिन अब हमने इसे चम्मच से किया। जो भी आपके पास गोल चीज़ है उससे कर लीजिए या फिर लंबी। और देखिए मैंने दोनों आकार बनाए हैं, गोल भी बनाए हैं और देखिए मछली का आकार भी बनाया है। तो नाश्ते के लिए देखिए हमने तैयार कर लिया। और देखिए उधर से कर लेते हैं हम तेल को गर्म। तेल जैसे ही हमारा गर्म हो जाता है तो देखिए इसमें धुआँ सा उठने लगता है, तब समझना चाहिए कि हमारा तेल गर्म हो चुका है। और गैस का फ्लेम जो है मीडियम टू लो पर ही रखना है, क्योंकि ये जो नाश्ता है वो धीरे धीरे जितना पकेगा उतना ही अच्छा हमारा एक क्रिस्पी और करारा बनकर तैयार हो जाएगा। आज का नाश्ता आपके लिए बहुत बहुत खास होने वाला है। आ, आप इस नाश्ते को एक बार बना लेंगे ना तो बच्चे हों या बड़े हों, हफ्ते में दो से तीन बार इसे ही बनाना पसंद करेंगे। एक तो बन इतनी जल्दी जाता है झटपट कि इसके सामने पूरी कचौरी बनाने में तो बहुत सारा समय लगता है और ये जल्दी से बन भी जाता है और बहुत ही बहुत टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर बनाएँ और बताएँ कमेंट में कि आपको कैसा लगा। तो देखिए धीरे धीरे कर कर हमारे जो है नाश्ता सीख रहा है। आज तक आपने जितने नाश्ते बनाए होंगे ना, एक बार बना कर देखिए, इतना करारा बनता है कि पूछिए ना। अगर आपने पकी हुई केले खाई हैं तो आज के बाद आप केला छोड़ देंगे और देखिए नाश्ता ही बनाना स्टार्ट कर देंगे। तो ये देखिए मैंने जितने आपकी कढ़ाई में आए उतना डाल लीजिए। और देखिए सारे को डाल लिया और देखिए अच्छी तरीके से हमारा नाश्ता भी पक चुका है। और अब फिर से निकाल लेते हैं एक प्लेट में। देखिए हमारे घर में तो जब ये बनता है तो बनते बनते ही खाना स्टार्ट कर देते हैं। देखिए मेरे बच्चे तो इन्हें अभी से लग गए हैं खाने। मुझे कहना पड़ रहा है भाई मुझे वीडियो में भी दिखाना है तो छोड़ दीजिए। देखिए नहीं छोड़ पाए हैं तो आप देख सकते हैं हमारा नाश्ता है तैयार। देखिए मैंने चटनी पहले से ही बनाकर रख रखी थी। तो देखिए आपको हमारा ये बना नाश्ता अगर पसंद आए तो please please like share subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए मैंने तोड़कर भी दिखा दिया है कि बहुत ही क्रिस्पी बना हुआ है और खाने में तो बहुत ही बहुत टेस्टी है। इसके सामने सब नाश्ते फेल हैं। आज तक जितना भी नाश्ता आपने बनाया होगा सबसे बहुत ही हेल्दी होने वाला है, बहुत ही टेस्टी होने वाला है और जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। और देखिए आप जैसे कि अब त्यौहार आ रहे हैं तो नाश्ते की तो देखिए भरमार होनी ही होनी है। तो एक नया सा नाश्ता तैयार है।